Hello student, welcome once again. प्यारे बच्चों, इस वाले वीडियो में हम लोग 11.1 का क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 4 ये दोनों क्वेश्चन सॉल्व करना सीखेंगे। देखो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि cadets are marching in a parade, यानी कि एक परेड चल रहा है, लेफ्ट राइट चल रहा है, उसमें जो कैडेट्स हैं वो मार्च कर रहे हैं, चल रहे हैं। अब क्या बोला जा रहा है कि there are 5 cadets in a row, यानी एक जो लाइन है एक रो में 5 कैडेट्स हैं, यानी टोटल 5 बंदे हैं, ठीक है। तो what is the rule which give the number of cadets given the number of row. तो बताइए कि अगर आपको नंबर ऑफ अपने को रो दे दिया जाए तो वहाँ पर टोटल कितने कैडेट्स हैं, इसका पता करने के लिए हम लोग क्या रूल बनाएंगे। और use N for the number of row, यानी कि जब आप रूल बनाओगे ना तो नंबर ऑफ रो के लिए आप क्या करना, एन का यूज़ करना। शायद आपको मैंने डायरेक्ट समझाया होगा पढ़ करके तो समझ में नहीं आया होगा। एक काम करो, आप क्वेश्चन नंबर 1 वाला जो वीडियो है ना वो भी जरूर देख लेना, उसमें मैंने आपको बेसिक इंट्रो समझाया था अलजेब्रा का। बाकी चलिए इसको मैं आपको कॉपी में एकदम डिटेल में समझाता हूँ कि क्वेश्चन में एक्चुअल में हमसे कहा क्या जा रहा है। तो देखो हमने क्वेश्चन में क्या पढ़ा अभी कि एक जो रो है, एक जो लाइन है, उसमें टोटल कैडेट्स कितने हैं, तो टोटल 5 है। तो यहाँ पर मैंने बना लिया एक लाइन, एक रो बना लिया है, उसमें टोटल 5 कैडेट्स हैं, ठीक है। अब हमसे ये बोला जा रहा है कि बताइए कि अगर आपको नंबर ऑफ रो बता दिया जाए, मान लीजिए आपसे ये बोल दिया जाए कि टोटल वहाँ पर मान लो 3 रो बने हैं, जैसे एक रो का तो अपने को बोल ही दिया कि एक रो में 5 कैडेट्स हैं, ठीक है, तो दूसरे वाले रो में भी 5 कैडेट्स होंगे और तीसरा जो हमारा रो बनेगा, तीसरी जो लाइन बनेगी, देखो पहली लाइन है, यहाँ पर मान लो दूसरी लाइन बनेगी, इसमें भी यहाँ पर 5 बंदे रहेंगे, 5 कैडेट्स रहेंगे, और तीसरी वाली लाइन में भी टोटल वहाँ पर 5 कैडेट्स रहेंगे, ठीक है। तो अगर आपको नंबर ऑफ रो दे दिया जाए तो आप ये बताइए कि आप टोटल नंबर ऑफ कैडेट्स वहाँ से कैसे पता करेंगे, आपसे ये क्वेश्चन में बोला जा रहा है। तो बहुत ही सिंपल है, अपने से ये तो बता ही दिया गया कि पहले वाले यानी कि एक लाइन में वहाँ पर 5 कैडेट हैं तो दूसरे में भी 5 होंगे, ये तो समझ में आ ही गया वहाँ पर से। तो अगर हमारे पास केवल 2 लाइन रहता तो 5 और 5 कितना हो जाता, 10 हो जाता। अगर वहाँ पर टोटल 3 लाइन दिए गए, अगर 3 रो बने जाएंगे, बनाए जाएंगे, तब वहाँ पर फिर कितने लगेंगे टोटल, वहाँ पर 5, 5 और 5, टोटल यानी कि 15 वहाँ पर कैडेट्स लगेंगे, ठीक है। तो अब इसको हम लोग निकालेंगे कैसे, ये जो हम लोग अभी पढ़ रहे हैं कि 2 में अगर 10 है तो 3 में 15 हो जाएगा, उसी तरीके से अगर टोटल 4 रो बन जाएगा तो उसमें हमारे पास टोटल 20 कैडेट्स हो जाएंगे, क्योंकि इसमें भी 5, इसमें भी 5, इसमें भी 5 और इसमें भी 5। तो ये तो हम लोग ओरली निकाल रहे हैं कि 5 5 5 करके हम लोग अगर प्लस करते जा रहे हैं तो 10 फिर 20 है ना, 15, इस तरीके से हमारा नंबर निकल रहा है। इसको हम लोग मैथ के टर्म पे कैसे निकालें, तो सिंपल है कि अगर 1 का 5 दिया हुआ है और अपने को नंबर ऑफ अगर रो पता चल जाए तो हम लोग उतना से 5 का मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे अगर 4 का निकालना है अपने को कि 4 लाइन में कितने लगेंगे, कितने कैडेट्स लगेंगे, तो हम लोग क्या करेंगे, 5 का मल्टीप्लाई 4 से कर देंगे, तो हमको पता चल जाएगा कि 5 4 जा 20, यानी कि टोटल वहाँ पर 20 कैडेट्स लगेंगे। उसी तरीके से अगर अपने को ये बोला जाए कि वहाँ पर टोटल केवल 3 पीस ही रो बने हुए हैं, तब हम लोग क्या करेंगे, 5 का 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 5 3 जो हो जाएगा 15, तो हमको पता चल जाएगा कि वहाँ पर टोटल जो है 15 कैडेट्स मार्च कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा ये जो नंबर है, है ना, कैडेट्स का नंबर एक रो में, वो तो सेम है, कांस्टेंट है, बस नंबर ऑफ रो चेंज हो रहा है। तो हमने आपको क्वेश्चन नंबर 1 में क्या सिखाया था कि जो भी चेंज होता रहे उसके बदले में आप कुछ भी अल्फाबेट का यूज़ कर लीजिए और उतने से उसका मल्टीप्लाई कर दीजिए। जैसे हमको क्वेश्चन में ही हिंट दे दिया था कि नंबर ऑफ रो जो है उसको आप क्या मानोगे, उसको आप एन मानोगे। तो यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं कि नंबर ऑफ रोज, ठीक है, जो रो नंबर हमारे पास है उसको अपन मान लेते हैं एन, क्योंकि वहाँ पर बताया नहीं गया है कि टोटल कितने रो है। ये तो मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि मान लेते हैं तो वहाँ पर 3 रो होंगे या फिर 4 रो होंगे या फिर 5 रो होंगे, लेकिन हमसे वहाँ पर बोला नहीं गया है कितने रो हैं, बस बोला गया है कि अगर आपको नंबर ऑफ रो बता दिया जाए तो बताइए कि आप क्या फॉर्मूला बनाइएगा ताकि आपका जो टोटल नंबर ऑफ कैडेट है वो पता चल जाए। ठीक है, तो नंबर ऑफ रो मान लो वहाँ पर एन है, तो टोटल नंबर ऑफ कैडेट कितना हो जाएगा, टोटल नंबर ऑफ कैडेट्स। उसके लिए हम लोग सिंपल क्या करेंगे, 5 का मल्टीप्लाई कर देंगे एन से, तो 5 का एन से मल्टीप्लाई होगा तो 5n आ जाएगा। सिंपल, मैंने आपको पिछले वाले वीडियो में बताया था कि हम लोग क्या करते हैं, स्टैंडर्ड फॉर्म में बीच में जो मल्टीप्लाई की साइन है उसको हटा देते हैं। अगर A B C D X Y Z कुछ भी लिखा हुआ है तो वहाँ से जो हमारा मल्टीप्लाई की साइन है उसको हटा दो और दोनों को एकदम सटा करके लिख दो। तो इसका मतलब यही होता है कि वो दोनों आपस में क्या है, मल्टीप्लाई में है। तो बस जितना भी हमारे पास नंबर ऑफ रो रहेगा उससे हम लोग 5 का मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर 4 रहेगा तो 4 से 5 का मल्टीप्लाई करेंगे। अगर ये बोल दिया जाए कि टोटल वहाँ पर 10 रो है तो 5 का मल्टीप्लाई 10 से कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर हमारा एन का मतलब क्या है, नंबर ऑफ रो है। ठीक है, जितना भी वहाँ पर हमको दिया जाएगा नंबर ऑफ रो, हम लोग उतनी ही से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये हमारा फॉर्मूला बन गया। बस यही आपसे पूछा जा रहा था कि आप उसको कैसे फाइंड करोगे, तो हम लोग इस तरीके से इस पैटर्न से उसको फाइंड करेंगे। हमारा क्वेश्चन नंबर 3 कंप्लीट हो गया। सेम टू सेम ऐसी 4 वाला बनेगा, ये उसको भी समझा देता हूँ। तो देखो फोर्थ वाले में क्या बोला जा रहा कि if there are 50 mangoes in a box, यानी कि एक डब्बा है हमारे पास, उस डब्बे में कितने पीस मैंगो हैं, तो 50 पीस मैंगो हैं। तो how will you write the total number of mango, आप टोटल नंबर ऑफ मैंगो कैसे पता लगाएंगे in term of the number of boxes, यानी कि अगर आपको बॉक्सेस बता दिया जाए कि वहाँ पर 2 बॉक्सेस है या 3 बॉक्सेस है, तो आप टोटल नंबर ऑफ मैंगो जो है वो कैसे पता करेंगे। और यहाँ पर जो अपने को वेरिएबल यूज़ करना है ना बॉक्सेस के लिए, वो बी का यूज़ करना है। जैसे पिछले बार हमने एन का यूज़ किया था, क्वेश्चन में एन बोला था, तो इस बार अपन बी का यूज़ करेंगे नंबर ऑफ बॉक्सेस के लिए। तो सेम वैसे ही बनेगा जैसे हमने पिछला वाला बनाया था। देखो यहाँ पर हमारे पास क्या था, नंबर ऑफ कैडेट थे और नंबर ऑफ रो था। इस बार क्या है कि एक बॉक्स है उसके अंदर टोटल 50 पीस मैंगो है। छोटे छोटे मान लो मैं कर देता हूँ, 50 पीस तो नहीं बनेगा, बहुत टाइम लग जाएगा। ये मान लो आप क्या है, मैंगो है। तो अगर एक बॉक्स में 50 है तो फिर दो पीस बॉक्स में कितना हो जाएगा, दो बॉक्स में टोटल 100 हो जाएगा, क्योंकि इसमें भी 50 और इसमें भी 50। इस 100 को हम लोग निकालेंगे कैसे, तो 50 का 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा 100 निकल जाएगा। सेम उसी तरीके से अगर हमारे पास 3 बॉक्सेस दे दिए जाएँ तब हम लोग क्या करेंगे, वहाँ पर 50 का 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 53 जा हमारा कितना हो जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन होता है तो फिफ्टी थ्री जा वन हंड्रेड फिफ्टी हो जाएगा। यानी 3 बॉक्सेस में हमारे पास 150 मैंगो हो जाएंगे। तो हम लोग ये पता कैसे कर रहे हैं, जितना भी नंबर ऑफ बॉक्स बढ़ते जा रहा है हम लोग उतने ही का 50 से मल्टीप्लाई करते जा रहे हैं, क्योंकि 1 में 50 है तो बस बढ़ते जाएगा, तो बस जितना भी बढ़ेगा उससे हम लोग उसका मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर भी सेम आप ऐसे ही करोगे कि नंबर ऑफ मैंगो, देखो मैं आधा स्टेटमेंट बना दे रहा हूँ, बाकी आप आधा स्टेटमेंट खुद से बना लेना, मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर किया था ना कि number of cadet in one row, उस तरीके से आप लिखोगे number of mangoes in one box, यानी एक बॉक्स में नंबर ऑफ मैंगो कितना है, तो वहाँ पर एक बॉक्स में 50 मैंगो है। ठीक है, अब मान लो नंबर ऑफ बॉक्सेस कितने हैं, यहाँ पर नंबर ऑफ रो हमने एन लिखा था, तो यहाँ पर नंबर of boxes. हमको नंबर ऑफ बॉक्सेस तो दिया नहीं गया है, उसको हमको क्या बोला है कि आप मान लीजिए आपको बी बॉक्सेस दे दिया जाए, बी मतलब कुछ भी हो सकता है ना, 2 3 4 5 कुछ भी बॉक्सेस अपने को दिए जा सकते हैं। तो वहाँ पर अपने को उसको क्या करना है, बी मान लेना है। तो टोटल नंबर ऑफ मैंगो फिर लिखोगे आप कि यहाँ पर जैसे मैंने टोटल नंबर ऑफ कैडेट लिखा है, तीसरे लाइन में आप लिखोगे टोटल नंबर ऑफ मैंगो। तो टोटल नंबर ऑफ मैंगो कितना हो जाएगा, तो 50 का मल्टीप्लाई कर देंगे हम लोग बी से, तो अपने को टोटल नंबर ऑफ मैंगो मिल जाएगा। तो 50 मल्टीप्लाई बी यानी कि 50 बी, ये हमारा फॉर्मूला बन गया। इस फॉर्मूला को हम लोग अप्लाई करेंगे, बी के जगह में जितना भी बॉक्स दिया जाएगा उतना लिखते जाएंगे और मल्टीप्लाई करते जाएंगे। अगर यहाँ पर हमको 4 बॉक्स दे दिया जाए तो 50 का हम लोग मल्टीप्लाई 4 से कर देंगे, तो 54 जा कितना होता है, 200 होता है, यानी 4 बॉक्स में 200 मैंगोज आएंगे। तो ये हमारा पैटर्न बन रहा है, यही हमारा क्या होता है, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होता है। ये आगे चलकर आपको मैं डिटेल में समझाऊंगा, फिलहाल आप समझ जाओ। ये हमारा इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 3 और 4 को सॉल्व करना था। अब मिलेंगे हम लोग आगे की वीडियोज़ में, जहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ना उसको ही मैं आपको इसी तरीके से एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ समझा दूंगा। Thank you for watching.